Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा यूनिक होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से आप अपने चेहरे को, अपने पूरे शरीर को बेहद गोरा बना सकते हैं। पूरे शरीर के अनचाहे बालों को आप इससे दूर कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, एक्ने का निशान है तो इस रेमेडी से वो बहुत आसानी से दूर हो जाएंगे। इसको बनाकर इस्तेमाल करने का एक अपना तरीका है, किस तरह से इसको बनाना है, किस तरह से इस्तेमाल करना है, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियो को आप मिस ना कर पाएँ। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ आपको लेनी है वो है नारियल का तेल। नारियल के तेल में बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स और फैटी एसिड होते हैं जो हमारे स्किन में मेलानिन की मात्रा को कम करते हैं। इसके इस्तेमाल से हमारी स्किन ब्लीच होती है और हमारे स्किन पे जो भी दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, एक्ने के निशान होते हैं वो बहुत तेज़ी से दूर हो जाते हैं। साथ में फ्रेंड्स, ये हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करती है, हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाती है। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ पे एक से दो चम्मच आपको नारियल का तेल ले लेना है। दूसरी चीज़ जो हमें यहाँ पे लेनी है फ्रेंड वो है आधा कटा हुआ टमाटर का रस। तो आपको इस तरह से टमाटर के रस को इसमें डाल लेना है। टमाटर में लाइकोपीन होता है जो हमारे स्किन को लाइट एंड ब्राइटन बनाने के साथ हमारे स्किन के दाग धब्बे, पिगमेंटेशन को भी ये दूर कर देता है। उसके बाद आपको ऐड करना है लगभग एक चम्मच नींबू का रस। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है तो आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप इन तीनों को इस तरह से हल्के हाथों से मिला लीजिए। लास्ट में हमें इसमें ऐड करना है फ्रेंड्स लगभग एक चौथाई चम्मच हल्दी। आप यहाँ उसी हल्दी का इस्तेमाल कीजिए जिसका इस्तेमाल आप किचन में खाना बनाने के लिए करते हैं। फ्रेंड्स, हमारे देश में हल्दी का इस्तेमाल सदियों से स्किन को लाइटन करने के लिए किया जाता रहा है। इसका इस्तेमाल हम उपटन में करते हैं। साथ में इसमें ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जो हमारे अनचाहे बालों की जड़ों को कमज़ोर कर देते हैं। तो इसके इस्तेमाल से आपके अनचाहे बाल जो हैं धीरे धीरे कमज़ोर होकर झड़ने लगेंगे। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद फ्रेंड्स हमारा जो नुस्खा है वो पूरी तरह से बनके तैयार हो गया है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से इस्तेमाल करना है। इसे आपको अपने साफ चेहरे, अपने गर्दन पे या फिर जिस बॉडी पार्ट को आप निखारना चाहते हैं वहाँ पे आप इसको अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के बाद आप पाँच मिनट तक हल्के हाथों से मसाज कर लीजिए। उसके बाद आधे घंटे के लिए आप छोड़ दीजिए। आधे घंटे के बाद फ्रेंड्स आप उसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप देखिएगा कि आपकी स्किन जो है वो फेयर होने के साथ ग्लो भी करने लगी है। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.